कि यह गाइस बुड़ मॉनिंग वेलकम तु माइन नी व्लॉग्स तो मैं आपको दिखाने वाला हूं मेरा चोटा साउस ट्रीम हाउस 25 भाई 50 में तो यह सामने देख रहे हैं आप यह फोर सिलिंग का काम पूरा कंप्लेट हो चुका है यह नक्षा है 25 भाई 50 का यह सांदार हो गई बैठक और यह फोर सिलिंग का डिजाइन यह हो गया चोग और यह हो गया मंदिर यह किचन 10 भाई 8 एक रूम यह होगा ग्यारा भाई 10 का यह फोर सिलिंग का डिजाइन इसमें और यह हो गया रोजन दाल यह अपना हो गया दूसरा रूम 12 भाई 13 का फोर्चिनिंग का डिजाइंग देखिया यह जंगला छोटा सा और इसमें अटैच लाइटरिंग बात रूम पाँच भाई छेका क्या दे यह अपना हो गया सांदार यह होगी सामने लाइटरिंग बात रूम अटैच यह अपना तीसरा गेट हो गया भार कोर्णर का मकान और यह हो गया बात रूम यह पार्किंग एरिया हो गया सामने और अब चलते हैं उपर गया यह अए फैसेट है डवल तीन अचीं करें यूंचे कभी कभी दिल में अब आगे यह अपना चल रहे है पुट्टी का गाम अब जो गया पर चत बाहर का एरिया बिल्कुल हर यह हो गया बात्रूम बड़े कमाल की चीज़ है यार यह परगुला है ना डिजाइन पड़ा सांदर है कभी बरसात होना तो चाहे पीने का बड़ा ही आनन्द आएगा यह अपना पूरा टाइल का काम हो रहा है इसमें और आप जो पीछे की साइट जो एक कमरा सामने है यह अपना जीना है उपर जाने का रस्ता और यह अपने खुल ओपन एरिया चोड़ा है यह देख रहे हैं आप यह फूरी फोर्चिलिंग है और इस पर फिलाल हो रही है पुट्टी और इस भाई की रिक्स देखिए गया एक सिड़ी लगा रहा है और उस पे टोटल काम कर रहे है मान गे भाई और बबलु भाई क्या आल है बड़िया यह चज्जा है ना पूरा प्योपी का हो रहा है और इसमें लाइनिंग वाला डिजाइन आ रहा है जो आज कल पीवी सीट चल रही है ना उसमें प्योपी हो जाता है पसंद आई तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए बाकि आप यह कहोगे कि एक अच्छे तरीके से पूरे सिस्टम से ब बिल्कुल बनाएंगे तो जय हिंद जय वारुप